नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट रिधि बहल। बहुत कुछ प्लानिटरी चेंजेस होने वाले हैं, बहुत कुछ हो चुके हैं। दिसंबर से लेके फरवरी तक के जो महीने हैं वो काफ़ी, इनफैक्ट मार्च तक के जो महीने हैं वो जो है काफ़ी इवेंटफुल होने वाले हैं। देखिए, जो सबसे पहला और बहुत इम्पॉर्टेंट प्लानिटरी कंजंक्शन था वो दिसंबर ट्वेंटी फर्स्ट को हुआ था, जुपिटर और सैटर्न का। अब जो लोग astrology जानते हैं या जो astrology के स्टूडेंट हैं वो जानते हैं इसका इम्पोर्टेंस। जुपिटर और सैटर्न जो है वो बहुत बड़े प्लैनेट हैं, आ, इनका इम्पैक्ट भी जो होता है वो बहुत ही मैसिव होता है, इसीलिए इनका मूवमेंट जो है वो बहुत ध्यान से देखा जाता है, बहुत ध्यान से स्टडी किया जाता है। इसके अलावा जनवरी में, अभी जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो we are already in the second week of January, second week in fact ख़त्म होने वाला है। तो जुपिटर जो है, जो गुरु हैं वो अस्त हो गए हैं, Combust हो चुके हैं ऑलरेडी। सन जो है वो केप्रिकॉन साइन में आ गए हैं, जहाँ पे ऑलरेडी जुपिटर और शनि सैटर्न जो है वो बैठे हुए हैं। सैटर्न भी जो है वो अस्त हो गए हैं। अब जो आने वाला टाइम है पच्चीस जनवरी से लेके इक्कीस फरवरी तक का जो पीरियड है वो मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगी। इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी, क्या क्या इवेंट्स होंगे, ये मैं आज आपको बताऊंगी। I will try to keep my video simple. आप में से बहुत से लोगों ने कहा है कि मैं एस्ट्रोलॉजिकल टर्म या लैंग्वेज ज़्यादा बोलती हूँ तो वो शायद डिफिकल्ट हो जाता है समझने में। वेल, जब हम ज्योतिष की बात कर रहे हैं तो ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं प्लैनेट्स के बारे में या प्लैनेटरी पोजीशन के बारे में आपसे डिस्कस ना करूं और सीधे प्रेडिक्शन की ही बात करूं। तो प्लैनेट्स के बारे में तो बताना बनता ही है। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो सबसे पहला और इम्पोर्टेंट चेंज जो मैंने कहा कि गुरु जो है वो अस्त हो गए हैं। गुरु जो है वो नीच के, तो मकर राशि में गुरु जो है वो डेबिलिटेट करते हैं, नीच के हो जाते हैं। तो नीच के गुरु का अस्त होना in a way is not bad, बुरा नहीं है। गुरु जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं हमारे विजडम को, गुरु जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं नॉलेज को। तो जो ये अस्त हुए हैं गुरु, इससे रिलेटेड जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड हम जो है कोई न्यूज़ सुनेंगे। गोल्ड प्राइस जो है वो स्टेबल रहेगा क्योंकि गोल्ड जो है वो भी जुपिटर ही रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो नीच के भी हैं और अस्त भी हो गए हैं। अब पच्चीस जनवरी पच्चीस जनवरी को जो है जो पहला इंपॉर्टेंट प्लानिटरी चेंज है आ, अब के बाद जो पीछे हो चुका है उसके बाद, उस दिन जो है राहु और चंद्रमा वो दोनों एक ही डिग्री पे हैं और उधर सूर्य और शनि भी जो है मकर राशि में एक ही डिग्री पे हैं। राहु और चंद्रमा जो एक डिग्री पे है वो india के लग्न में बन रहे हैं।
शनि और सूर्य और गुरु दोनों तीनों जो हैं वो मकर राशि में हैं, india के नाइन्थ हाउस में हैं। गुरु जो है जो कि नीच के हैं वो नाइन्थ हाउस से लग्न को एस्पेक्ट कर रहे हैं। अगर आप मकर राशि से देखें, ये जो astrology पढ़ रहे हैं उनको समझ में आएगा, अगर आप मकर राशि से देखें तो ये जो राहु चंद्रमा का जो कॉम्बिनेशन है, जो कंजंक्शन है, वो फिफ्थ हाउस में हो रहा है। जो पांचवा घर है वो हमारे विजडम का घर है, हमारी बुद्धि का घर है, हमारे ज्ञान का घर है। और गुरु भी जो मैंने कहा कि वो विजडम के प्लैनेट हैं, वो ज्ञान के प्लैनेट हैं जो कि नीच के हैं, और वो इसको देख रहे हैं कॉम्बिनेशन को। तो अब क्या होगा, चंद्रमा जो है थॉट प्रोसेस का कारक है। अब क्या होगा इस कंजंक्शन से कि जो आ, हमारी जो बुद्धि है, जो हमारा ज्ञान है, वो भ्रमित होगा, कंफ्यूज होगा। क्यों? क्योंकि राहु है। सो एज अ रिजल्ट कुछ कंफ्यूजिंग डिसीजंस लिए जा सकते हैं, या ऐसे डिसीजन लिए जाएंगे जिनका जो रिजल्ट है वो बहुत क्लियर नहीं होगा, जो जो है वो पॉलिटिकल कंडीशंस में जो भी हालात चल रहे हैं उसमें और कंफ्यूजन को क्रिएट करेगा। ऑल्सो uh, जो ये कॉम्बिनेशन है ये कहीं ना कहीं uh, जैसे मैंने कहा लग्न इन्वॉल्व हो रहा है, तो कहीं ना कहीं नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी थोड़ा सा जो है थ्रेट हो सकता है, क्योंकि मंगल जो है वो बारहवें घर से बैठ के छठे घर को और सातवें घर को देख रहे हैं। मंगल जो है वो एग्रेसिव प्लैनेट है, वो फायरी प्लैनेट है। तो ये जो कॉम्बिनेशन है ये कहीं ना कहीं कोई ना कोई वॉयलेंट एक्टिविटी या वॉयलेंस कुछ ना कुछ जो है वो ये इंडिकेट कर रहा है। उसके बाद जो है सत्ताईस जनवरी को जो है शुक्र शुक्र जो है वो भी जो है ये जो कॉम्बिनेशन है जुपिटर का, सूर्य का और शनि का, उसको ज्वाइन कर रहे हैं। तो शुक्र भी जो है मकर राशि में आ जाएंगे। फिर तेरह फरवरी को, मैंने डेट्स लिखी हुई हैं इसलिए मैं नीचे देख रही हूँ, तेरह फरवरी को जो है वो राहु जो है वो रोहिणी नक्षत्र में आ जाएंगे। Now this will have a very serious implication. In fact ग्यारह मार्च को जो है मंगल भी रोहिणी नक्षत्र में आ जाएंगे। हालांकि मंगल जो है वो राहु को ज्वाइन कर लेंगे india के लग्न में। देखिए जो भी मैं आपको ये बता रही हूँ ये india के कंटेक्स्ट में बता रही हूँ। जो ये प्लानिटरी चेंजेस हैं इनका इम्पैक्ट, जैसे मैंने शुरू में कहा कि जुपिटर और सैटर्न का इम्पैक्ट बहुत मैसिव होता है और बहुत लार्ज स्केल पे होता है, तो ये प्लानिटरी जो चेंजेस हो रहे हैं इनका जो इम्पैक्ट है वो सिर्फ india पे ही नहीं होगा, वो ऑल ओवर वर्ल्ड होगा। जब मैंने कहा कि वायलेंट एक्टिविटीज़, तो वो हमें सिर्फ india में ही नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड से भी जो है हमें कुछ ना कुछ वायलेंट इंसिडेंट्स सुनने को मिल सकते हैं। पर अभी जो इस वीडियो में मैं आपसे प्राइमरीली india के बारे में ही बात करूँगी। तो हम बात कर रहे थे कि जी शुक्र भी जो है इस कंजंक्शन को ज्वाइन कर लेंगे, मकर राशि में आ जाएंगे। फोर्थ फरवरी को पांच प्लैनेट्स, कौन कौन? गुरु, जुपिटर, सैटर्न, सन, मरकरी जो कि एक्वेरियस में होंगे, रेट्रोग्रेड होके केप्रिकॉन साइन में आ जाएंगे। तो ऐसे जो है ये, और वीनस भी यहाँ पे होंगे। तो पांच प्लैनेट्स जो हैं ये यहाँ पे आ, मकर राशि में आएंगे। मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बात की थी अबाउट the MaharashtraGovernment. आप में से बहुत से लोगों ने मुझसे मेरे चैट कमेंट्स में लिखा है to tell about Arnab Goswami. जो ये पांच प्लैनेट्स का जो ये कॉम्बिनेशन है, this doesn't indicates और doesn't tells good things about the Maharashtra government. मैंने अपने पिछले वीडियो में जिसमें मैंने बहुत डिटेल में UdhavThakery महाराष्ट्र गवर्नमेंट जब बनी थी उनकी स्वेरिंग इन सेरेमनी की हॉरोस्कोप और राज ठाकरे की हॉरोस्कोप डिस्कस की थी, तब मैंने ये कहा था कि ये गवर्नमेंट जो है अपना टर्म पूरा नहीं कर पाएगी। तो बहुत से आप में से बहुत से लोगों ने पूछा कि कब जो है हम कुछ ऐसा देख सकते हैं। तो जो ये फरवरी मंथ जो है, जो ये प्लानिटरी पोजीशन हो रही है, ये बहुत ये काफ़ी इंडिकेट कर रहा है कि this will not be a good time for the Maharashtra government. Also Arnab Goswami के लिए भी आगे जो है अभी चैलेंजेस बने रहेंगे। देखिए, पॉलिटिक्स में बहुत से चीज़ें ऐसी होती हैं जो लोग एक दूसरे को यूज़ करते हैं या सिचुएशंस ऐसी क्रिएट हो जाती हैं या क्रिएट की जाती हैं जिसमें कि लोग अपना फ़ायदा ढूंढते हैं। अब अर्नब और महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ जो कुछ हो रहा है वो कुछ खींचमतानी और पॉलिटिक्स तो सर्टनली है ही है, आ, उसमें मैं नहीं पढ़ना चाहूँगी, पर जो प्लानिटरी पोजीशन कह रही हैं, जो प्लैनेट्स कह रहे हैं, उनके बारे में ज़रूर बताऊंगी। अभी हाल ही में जो कुछ चैट अर्नब गोस्वामी की लीक हुई हैं उससे रिलेटेड कुछ कंट्रोवर्सी आई है, तो अभी कंट्रोवर्सी अर्नब के साथ चलेगी। हो सकता है इसमें कुछ लीगल एस्पेक्ट भी आए, इसमें लीगल एंगल भी ऐड होगा। Anyways, coming to Maharashtra government, it will not be good. Sushant Singh का केस फिर से सामने आएगा, फोर फ्रंट में आएगा और uh, उससे रिलेटेड जो है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के लिए प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट होंगी। अब उसके बाद आता है नाइन्थ फरवरी। नाइन्थ फरवरी को जो है, सॉरी एट्थ फरवरी को वीनस जो है वो अस्त होगा और नाइन्थ फरवरी को मून जो है वो भी मकर राशि में आ जाएगा। अब देखिए, मून और वीनस दोनों वाटरी साइन है। जो मकर राशि है मंडेन astrology के हिसाब से वो भी वाटरी राशि है। तो और शुक्र जो है वो अस्त हो गया है यहाँ पे, तो कुछ ना कुछ वाटर रिलेटेड एक्टिविटी या वाटर रिलेटेड न्यूज़ जो है हमें, जो कि कोई बहुत अच्छी न्यूज़ नहीं होगी, वो हमें सुनने को मिलेगी। There can be something kind of a cyclone या कुछ समुद्र में कुछ ऐसी एक्टिविटी जो कि शायद बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं।
उसके अलावा जैसा मैंने आपसे शुरू में कहा था कि पच्चीस जनवरी से चेंजेस जो हैं शुरू हो गए हैं और सारा कॉम्बिनेशन जो है, सारा जो फोकस है प्लैनेट्स का वो केप्रिकॉन में हो रहा है, मकर राशि में हो रहा है। देखिए मकर राशि, जैसा मैंने कहा कि मकर राशि जो है शनि की राशि है। शनि जो है वो ड्राई प्लैनेट है, शनि जो है कोल्ड प्लैनेट है, ठंडा प्लैनेट है और वाटरी मंडेन में जो है हम शनि को जल तत्व की राशि मानते हैं। तो ये जो है इस साल जो है ठंड जो है वो ज़्यादा पड़ेगी। जनरली जो है सकरात, मकर संक्रांति के बाद या लोहड़ी के बाद ये कहा जाता है कि ठंड पड़नी कम हो जाएगी, पर इस साल ऐसा नहीं होगा क्योंकि जिस तरह से प्लैनेटरी पोजीशन, जिस तरह से प्लैनेटरी मूवमेंट हो रहा है, तो अभी जनवरी एंड रादर फरवरी तक ठंड जो है बहुत अच्छी पड़ेगी। इनफैक्ट जो लोग नॉर्थ india में हैं वो शायद ये एक्सपीरियंस भी कर रहे होंगे, ठंड अभी जाने वाली नहीं है, अभी ठंड रहेगी। Okay, so coming to ninth February, जैसा मैंने आपसे कहा कि नाइन्थ फरवरी को मून भी ज्वाइन कर रहा है इस सारे प्लैनेटरी कॉम्बिनेशन को मर्करी में, तो वाटर रिलेटेड जो है कोई ना कोई एक्टिविटी या कुछ ना कुछ ऐसा not such a favourable incident जो है हमें सुनने को मिलेगा। उसके बाद बीस फरवरी को जो है राहु और मून जो है वो दोनों रोहिणी नक्षत्र में होंगे। देखिए रोहिणी नक्षत्र जो है वो बड़ा ही सेंसिटिव नक्षत्र रहा है india के लिए। आ, india के लिए जब मैं बात कर रही हूँ तो स्पेशली india की सिक्योरिटी को लेके, जब भी पीछे वॉर्स हुए हैं या जब भी नेशनल थ्रेट्स हुआ है, ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं जहाँ पे कंट्री की सिक्योरिटी पे कुछ क्वेश्चन आया है, तो वहाँ पे रोहिणी नक्षत्र जो है उसका रोल कहीं ना कहीं ज़रूर आया है। तो ये जो टाइम है ये बड़ा ही देखने वाला टाइम होगा, बहुत वॉच करने वाला टाइम होगा और india की सिक्योरिटी के लिए जो है ये टाइम बहुत केयरफुल रहने वाला टाइम होगा। उसके अलावा ये जो पोजीशन है प्लैनेटरी पोजीशन, ये जो है चैलेंजफुल रहेंगी, चैलेंज ऐड करेंगी हमारी प्राइम मिनिस्टर के लिए भी। For the head of the nation also this period will be full of challenges. उसके बाद मार्च में, जैसा मैंने आपसे कहा कि मार्च में मार्स और राहु दोनों रोहिणी नक्षत्र में आएंगे। वो पीरियड कैसा होगा वो मैं आपसे आगे डिस्कस करूंगी, पर अगर मैं अभी आज का जो वीडियो जो मैंने बनाया है उसको अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में, मैंने बहुत सिंपली कोशिश की आप लोगों को समझाने की, ज़्यादा टेक्निकल करने की कोशिश नहीं की है, तो अगर उसको सिंपल वर्ड्स में मैं उसको अगर आप लोगों को समझाऊं तो MaharashtraGovernment के लिए it is not going to be a good time. Arnab के लिए भी अभी चैलेंजेस बरकरार रहेंगे। uh, सुशांत सिंह केस uh, फिर से सामने आएगा और होपफुली कुछ ना कुछ कंक्लूजन जो है इस केस का uh, हमें साम देखने को मिलेगा। For the prime minister, for the security of the country जो है ये आगे आने वाला टाइम जो है, ये जो मंथ है वो काफ़ी इवेंटफुल रहेगा।
सिक्योरिटी को थोड़ा थ्रेट हो सकता है और प्राइम मिनिस्टर के लिए भी जो है ये टाइम काफ़ी चैलेंज वाला रहेगा। And not just in India, जो मैंने कहा वॉयलेंस और जो वॉयलेंट एक्टिविटीज़ हैं ये हम ऑल ओवर the world जो है हम सुन सकते हैं, ऐसे वॉयलेंट इंसिडेंट्स जो है हमें सुनने को मिलेंगे। जैसे जैसे प्लानिटरी पोजीशंस ठीक होती जाएंगी और जैसे भारत की दशा बदलेगी, देखिए भारत की दशा अभी चंद्रमा में शनि की चल रही है, जैसे ही चंद्रमा में बुध आएंगे which will happen in May, तब जो है कंट्री में स्टेबिलिटी आएगी, इकोनॉमिक कंडीशंस भी बेटर होंगी, इंटरनल uh, सिचुएशन भी जो है वो india की काफ़ी बेटर होंगी। So I am waiting for your feedback. अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा and do take care of yourself. Thank you.